हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Kolkata Knight Riders versus Rajasthan Royals के बीच जो आज का दूसरा मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल Analysis करेंगे और हेड टू हेड कंपैरिजन करके जानेंगे कि कौन सा प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ शानदार परफॉर्मेंस करता है और कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग में लेना चाहिए। तो दोस्तों इस मुकाबले में आपको क्रेडिट मेंटेन करने में उतनी प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी जितना कंफ्यूजन हो रहा होगा प्लेयर को सिलेक्ट करने में। तो यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन देखेंगे ही और जानेंगे कौन से प्लेयर को आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में। तो सबसे पहले Analysis के ऊपर बात कर लेते हैं। तो दोस्तों चौवन मुकाबला है, गौर कीजिएगा मुकाबला शारजा क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। ग्राउंड की बात कर ले तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा छोटा ग्राउंड है और जितना छोटा ग्राउंड है दोस्तों उतना ही छोटा स्कोर यहाँ पर देखने को मिल रहा है इस सीजन। तो दोस्तों पिछले सीजन की बात करें तो ये ग्राउंड हाई स्कोरिंग मैच के लिए जाना जाता था, लेकिन इस सीजन की बात करें तो बहुत ही लो स्कोरिंग मैच यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और लास्ट मैच तो दोस्तों सौ का भी नीचे स्कोर था। तो इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट डिस्कस करने से पहले बात कर लेते हैं गिवे के बारे में। तो जो भी भाई अभी तक पहला लाइक का पहला शेयर पहला कमेंट किए होंगे उनको पहले मैं बधाई देना चाहता हूँ। बैठे बैठे अभी तक तीन सौ रुपये जीत चुके हैं और जो लोग नहीं जीतने पाए हैं उनको टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि आगे के जितने भी Analysis वाले वीडियो रहेंगे सारे वीडियो में गिवे करूंगा। तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा दोस्तों, जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले जो लोग नए आए हैं। अब बात कर लेते हैं तो आफ्टर टॉस सारे अपडेट्स आपको टेलीग्राम पर मिलेंगे, तो उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्द से जल्द ऐड हो जाइए और वहां पर आपको फाइनल टीम स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की सारी टीम मिलेगी टॉस के बाद बिल्कुल फ्री। और इस वीडियो में दोस्तों आप लोग के लिए दो गिव और भी है, तो वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो को आप स्किप बिल्कुल ना करें। तो बात कर लेते हैं दोस्तों अब यहाँ की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो सबसे कम मुकाबला इसी ग्राउंड पर खेला गया है उन्नीस, जो टीम पहले बैटिंग की है सात बार जीती है और जो टीम चेस की है दोस्तों बारह मुकाबला इस ग्राउंड पर जीत दर्ज की है। तो आप यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा कि जो भी टीम टॉस जीतेगी यहाँ पर पहले फील्डिंग करने का निर्णय लेगी, क्योंकि बाद में चेस करना बहुत ईजी है और फास्ट बॉलर को यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मदद मिलती है। एक सौ चालीस विकेट लिए हैं और स्पिन बॉलर केवल पचपन विकेट। रिसेंट के जो चार मुकाबला इसी सीजन खेले गए हैं उसमें से दोस्तों फास्ट बॉलर को मिला है चौंतीस विकेट और स्पिन बॉलर को केवल बारह विकेट। और लास्ट मुकाबला दोस्तों यहाँ पर मुंबई और राजस्थान का खेला गया, उसमें फास्ट बॉलर को ग्यारह विकेट मिला और स्पिन बॉलर को दोस्तों विकेट ही नहीं मिला एक भी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हाईएस्ट स्कोर की, तो दो सौ अट्ठाईस रन दिल्ली कैपिटल्स ने बनाया है और लोएस्ट स्कोर पिछला मुकाबला यहाँ पर राजस्थान ने नब्बे रन बनाया था। एवरेज स्कोर यहाँ पर आपको एक सौ चालीस के आसपास देखने को मिलेगा। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दोस्तों बहुत ही लो स्कोरिंग मैच यहाँ पर देखने को मिल रहा है इस सीजन और एक सौ पचास के नीचे नौ बार स्कोर बन चुका है। एक सौ पचास और सत्तर के बीच में दो बार और एक सौ सत्तर और नब्बे के बीच में तीन बार और एक सौ नब्बे के प्लस यहाँ पर इस सीजन स्कोर नहीं गया है, पांच बार पिछले साल ही बना था। अब बात कर लेते हैं कौन कौन सी टीम इस ग्राउंड पर जीत दर्ज की है। तो मुंबई इंडियंस यहाँ पर पिछले मुकाबला राजस्थान को हरा कर आ रही है आठ विकेट से। तो देखिएगा दोस्तों ज़्यादातर मैचेस वही टीम जीती है जो टीम चेस की है। तो यहाँ पर आप लोग कंफर्म हो जाइए कि जो भी टीम टॉस जीतेगी चेस करेगी और उन्हीं के जीतने के ज़्यादातर चांसेस रहेंगे। विन रिकॉर्ड की बात की जाए दोनों टीम्स की तो दोस्तों कोलकाता नाइट राइडर्स अभी तक इस ग्राउंड पर चार मुकाबला जीती है और मतलब चार मुकाबला खेली है, जिसमें से केवल पिछला मुकाबला यहाँ पर जीत कर आ रही है। और वहीं राजस्थान की बात करें तो पांच मुकाबला में तीन मुकाबला हार चुकी है और यहाँ पर दो मतलब तीन मुकाबला जीती है और लगातार पिछला मुकाबला इस ग्राउंड पर दो मुकाबले हार कर आ रही है। तो राजस्थान का परफॉर्मेंस इस ग्राउंड पर उतना खास है नहीं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर दोनों टीम्स के हेड टू हेड कंपेरिजन के ऊपर। तो तेईस मुकाबले अभी तक आईपीएल के इतिहास में खेले गए हैं और कोलकाता बारह बार बाजी मारी है और वहीं राजस्थान की बात करें तो ग्यारह बार।
और एक मुकाबला भारत में खेला जा चुका है इस सीजन का, उसमें कोलकाता नाइट राइडर्स दोस्तों छह विकेट से, मतलब राजस्थान रॉयल्स छह विकेट से जीती थी। और वहीं पिछला सीजन की बात करें तो दोनों का दोनों मुकाबला कोलकाता वो मुकाबले जीत गई थी पिछले साल। तो यहाँ पर कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी और कोलकाता के लिए दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा मुकाबला रहेगा, क्योंकि अगर ये मुकाबला कोलकाता जीत जाती है तो प्लेऑफ्स में ये क्वालिफाई करने पाएगी, नहीं तो दोस्तों बहुत ही मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि मुंबई इंडियंस बिल्कुल नीचे है इन्हीं के और राजस्थान दोस्तों बिल्कुल फ्री माइंड खेलेगी, क्योंकि इनका क्वालिफाई करना बहुत ही मुश्किल है और मतलब क्वालिफाई अब नहीं करने पाएगी। अब दोनों टीमों की दोस्तों यहाँ पर हेड टू हेड कंपैरिजन की बात किया तो एक मुकाबला भारत में खेला गया था, तो इसे देखकर आपको अंदाजा लग जाएगा कौन सा प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करता है, कौन से प्लेयर को आपका स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग में लेना चाहिए। तो आगे बढ़ने से पहले मैं यही बोलना चाहूँगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आगे चलकर सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। और मैं आप लोग ज़्यादा कुछ नहीं मांगता हूँ दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए। यहाँ पर मैं आप लोग के लिए शानदार इसी वीडियो में तीन गिव लाया हूँ, एक गिव दोस्तों हो चुका है। अब बात कर लेते हैं दूसरे गिव के बारे में। तो जो लोग वीडियो देख रहे हैं दोस्तों सभी लोगों के लिए गिव आप लोगों को सिंपल से कमेंट करना है और जो मेरी अगले एनालिसिस वाली वीडियो रहेगी उसमें मैं रैंडम एक कमेंट पिक करूंगा जिसको फिर आपको गिव मिलेगा। तो दोस्तों वो बिल्कुल लाइव में करूंगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर कोलकाता की कैसी थी परफॉर्मेंस पिछले मैच में राजस्थान के खिलाफ। तो यहाँ पर नीतीश राणा 22 रन बनाए थे, शुभमन गिल ग्यारह रन, राहुल त्रिपाठी छत्तीस run, Narayan छह run, Morgan zero run, Dinesh Karthik पच्चीस रन और सुनील एंडरसन की बात करें तो नौ रन। तो राहुल त्रिपाठी और नीतीश राणा आप लोग के लिए इस मैच के लिए बेस्ट रहेंगे स्मॉल लीग के लिए, क्योंकि इनका रिकॉर्ड्स राजस्थान के खिलाफ बहुत ही शानदार है। और वहीं राजस्थान की तरफ से बात करें तो बटलर तो अभी खेले रहे, इनको इग्नोर करते हैं। जायसवाल और संजू सैमसन का रिकॉर्ड्स दोस्तों अच्छा है, खास करके शिवम दुबे जो कि अभी अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं। तो संजू सैमसन आप लोग के लिए कैप्टन के लिए बेस्ट पिक रहेंगे तीन से लेकर ग्यारह मेंबर्स के लिए, और शिवम दुबे और जायसवाल आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए, क्योंकि इनका रिकॉर्ड्स शानदार है दोस्तों KKR के खिलाफ। बॉलिंग सेक्शन से बात कर लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती दो विकेट लिए थे, प्रसिद्ध कृष्णा एक विकेट और शिवम मावी एक विकेट। और वहीं राजस्थान की तरफ से बात करें तो क्रिस मोरिस चार विकेट जो कि अभी खेल नहीं रहे हैं, अगर खेलेंगे तो मैं आपको टेलीग्राम पर जरूर अपडेट करूंगा। और चेतन सकरिया एक विकेट और यहाँ पर मुस्तफिजुर रहमान एक विकेट और जयदेव उनादकट एक विकेट। फास्ट बॉलर को मिली थी दोस्तों नौ विकेट और स्पिन बॉलर को दो विकेट। और इस ग्राउंड पर भी दोस्तों फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिल रही है, तो आपको फास्ट बॉलर को अपनी टीम में लेकर चलना है। और खास करके अगर क्रिस मोरिस खेलेंगे तो दोस्तों इस मुकाबले में वो आपके लिए ट्रम्प प्लेयर साबित हो सकते हैं, क्योंकि इनका रिकॉर्ड्स बहुत ही शानदार है। अब वही बात कर लेते हैं दोस्तों कोलकाता नाइट राइडर्स की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है, अगर कोई भी प्लेइंग इलेवन में बाई चांस बदलाव होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर सबसे पहले अपडेट करूंगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं बार बार बोल रहा हूँ ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहां पर आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की फाइनल टीम मिलेगी और कोई भी न्यूज़ आती है तो दोस्तों टेलीग्राम पर आपको मैं अपडेट कर ही देता हूँ। अब दोस्तों वही बात कर लेते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स की करंट फॉर्म को लेकर। तो दोस्तों अभी तक यूएई में छः मुकाबला खेली है और यूएई में छः मुकाबले में तो दोस्तों दो मुकाबला केवल हारी है, चार मुकाबला बैक टू बैक जीत कर आ रही है। तो ये बहुत ही शानदार फॉर्म है और पिछला मुकाबला जीत कर भी आ रही है, तो ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है। छः मुकाबला जीती है दोस्तों, सात मुकाबला हारी है तेरह मुकाबले में से, और ये अगर ये मुकाबला जीत जाती है तो इनके क्वालिफाई करने का बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाएंगे। और वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों कोलकाता के सारे बैट्समैन के परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले नाम आता है शुभमन गिल, वेंकटेश अय्यर, राहुल त्रिपाठी, नीतीश राणा। तो जो टॉप के चार बैट्समैन है दोस्तों कोलकाता की, आप लोग के लिए hundred ten percent small league के लिए बेस्ट पिक रहेंगे, खास करके दोस्तों शुभमन गिल, वेंकटेश अय्यर और नीतीश राणा। राहुल त्रिपाठी को आप हेड टू हेड में ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है और इनको आप इनकी जगह पर मतलब इनको कैप्टन जरूर बनाइएगा तीन से लेकर ग्यारह मेंबर्स वाले लीग में, क्योंकि दोस्तों राहुल नीतीश राणा बहुत ही शानदार फॉर्म में है। तो स्मॉल लीग के लिए नीतीश राणा और सॉरी दोस्तों स्मॉल लीग के लिए शुभमन गिल और वेंकटेश अय्यर और राहुल त्रिपाठी बेस्ट रहेंगे। और नीतीश राणा भी दोस्तों स्मॉल लीग के लिए बेस्ट बेस्ट ही रहेंगे क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे है। अगर आप ज़्यादा ज़्यादा बैट्समैन के साथ जाएगा तो दोस्तों वन साइड टीम बन जाएगी। तो यहाँ पर टॉप के चारों बैट्समैन के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है। बात कर लेते हैं नीचे के बैट्समैन, तो दिनेश कार्तिक थोड़े रिस्की रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए, मैं आपको इनको यूज करना है। मॉर्गन बहुत ही रिस्की रहेंगे और रसल अगर न्यूज़ आती है तो मैं आपको टेलीग्राम पर सबसे पहले अपडेट करूंगा। और सुनील नारायण स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे क्योंकि बैटिंग से परफॉर्मेंस इनका खास नहीं है, बैटिंग ऑर्डर बहुत ही नीचे है लेकिन बॉलिंग से बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं। अब वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों कोलकाता के सारे बॉलर्स की परफॉर्मेंस को लेकर। तो टीम साउदी अभी तक तीन विकेट ले चुके हैं और अभी तक अच्छे फॉर्म में है, तो ये आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। शिवम अभी दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए, क्योंकि इनको स्मॉल लीग में बहुत ज़्यादा लोग ड्रॉप कर रहे हैं और इनका रिकॉर्ड्स भी दोस्तों यहाँ पर बहुत ही शानदार है। राजस्थान के खिलाफ एक विकेट लिए थे पिछले मैच में, तो शिवम अभी स्मॉल लीग के लिए थोड़े रिस्की हो जाएंगे, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे। तो टीम सऊदी स्मॉल लीग के लिए, वरुण चक्रवर्ती स्मॉल लीग के लिए, सुनील नारायण और वेंकटेश अय्यर स्मॉल लीग के लिए। और वहीं ग्रैंड लीग के लिए बात करें तो शिवम मावी और साकिब अली हसन आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट पिक रहने वाले हैं। और वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों रसल की लेकर, तो रसल, लॉकी फर्गूसन और प्रसिद्ध कृष्णा, अगर ये तीनों में से कोई भी खेलता है तो मैं आपको अपडेट करूंगा। और ये तीनों में से कोई भी खेलेगा तो स्मॉल लीग के लिए हंड्रेड टेन परसेंट बेस्ट ऑप्शन ही रहेगा, क्योंकि ये तीनों अच्छे फॉर्म में थे, पता नहीं क्यों इनको बैठा दिया गया। और वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स को लेकर, तो पिछला मुकाबला बहुत ही बुरी तरीके से हार करा रही है इसी ग्राउंड पर और केवल नब्बे रन ही बनाने पाई थी, जो कि मुंबई इंडियंस बहुत ही आसानी से चेस कर ली थी। तो अगर कोई भी चेंजेस होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा। और राजस्थान की बात करें तो बहुत ही मतलब कह सकते हैं कि फ्री माइंड खेलेगी, क्योंकि इस मुकाबले में मतलब इनका कोई हार भी जाते हैं तो कोई जाता नहीं है, क्योंकि दोस्तों अभी क्वालिफाई ये नहीं करने पाएंगे। और इस सीजन की बात करें तो दोस्तों यूएई में अभी तक छः मुकाबला खेले हैं लास्ट के, और वहीं बात करें तो दोस्तों केवल दो ही मुकाबला खेलने मतलब जीतने पाए हैं और बहुत ही खराब परफॉर्मेंस है इनका। ओवरऑल पांच मुकाबला जीतने पाए हैं बारह मैच में और आठ मुकाबला हार चुके हैं और पॉइंट्स टेबल में दोस्तों बहुत ही नीचे हैं। और वही बात ही है कोलकाता की दोस्तों चौथे नंबर पर है, तो कोलकाता के लिए दोस्तों बहुत ही बड़ा मुकाबला, राजस्थान के लिए उतना बड़ा मुकाबला ये है नहीं। तो राजस्थान के यहाँ पर बैट्समैन की परफॉर्मेंस की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर ज़्यादातर टॉप ऑर्डर पर ही फोकस करना है, क्योंकि राजस्थान की तरफ बहुत ही ज़्यादा चेंजेस देखने को मिले हैं। तो इवन लुइस, यशस्वी जायसवाल और संजू सैमसन, इन तीनों को तो दोस्तों आपको स्मॉल लीग में लेना ही लेना है। और बात करें शिवम दुबे ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, जी फिलिप्स ग्रैंड लीग के लिए, डेविड मिलर ग्रैंड लीग के लिए और राहुल त्रिपाठी राहुल तेवतिया भी ग्रैंड लीग के लिए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा चेंजेस देखने को मिला है। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर जो नए नए प्लेयर्स हैं, ज़्यादा मैचेस खेले नहीं है मिडिल ऑर्डर के, तो आपको दोस्तों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन पर ज़्यादा फोकस करना है। इवन लुइस जो कि सीपीएल में भी अच्छा फॉर्म में थे और पिछले मैच में चौबीस रन बनाए थे और यशस्वी जायसवाल अच्छे फॉर्म में, संजू सैमसन के रिकॉर्ड्स दोस्तों कोलकाता के खिलाफ बहुत ही शानदार है, तो ये आप लोग के लिए बेस्ट भी कराएंगे स्मॉल लीग के लिए। अब वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन से, तो बॉलिंग सेक्शन से भी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा चेंजेस देखने को मिले हैं। तो सबसे पहले एम रहमान, मुस्तफिजुर रहमान और चेतन सकरिया आप लोग के लिए head to head small league के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। और वहीं ग्रैंड लीग की बात करें तो राहुल तेवतिया, श्रेयस गोपाल और कुलदीप यादव। तो पिछले मैच में श्रेयस गोपाल और कुलदीप यादव को खिलाया गया था, तो दोस्तों इन्होंने विकेट बिल्कुल नहीं लिया था। और उसके पिछले मैच में दोस्तों मयंक मार्कंडे और आकाश सिंह को खिलाया गया था, ये लोग भी विकेट नहीं लिए थे। तो दोस्तों जहां तक मुझे लगा कि राजस्थान अपने सारे प्लेयर्स को खेलने का मौका दे रही है, इस मैच में भी मतलब मौका जरूर मिलेगा।
और वहीं बात करें अगर क्रिस मॉरिस बाई चांस इस मुकाबले में खेलते हैं तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि दोस्तों चार विकेट लिए थे पिछले मैच जब भारत मतलब खेले थे दोस्तों भारत में कोलकाता के खिलाफ। तो ये तो हो गई दोस्तों दोनों टीम्स की पूरी प्लेयर परफॉर्मेंस और हेड टू हेड कंपेरिजन। अब की प्लेयर्स के ऊपर बात कर लेते हैं दोस्तों, कोलकाता की तरफ से शुभमन गिल और वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा और यहाँ वरुण चक्रवर्ती और टीम साउदी आप लोग के लिए की प्लेयर रहेंगे इस मैच के लिए। और राजस्थान की तरफ से बात करें तो इवन लुइस, जायसवाल, संजू सैमसन, मुस्तफिजुर रहमान और चेतन सकरिया आप लोग के लिए की प्लेयर रहेंगे। तो ये तो होगी दोस्तों पूरी डिटेल Analysis दोनों टीम्स के। अब बात कर लेते हैं दोस्तों टीम्स के ऊपर। तो दोस्तों इस मुकाबले में आपको टीम बनाने में क्रेडिट को लेकर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी, केवल कंफ्यूजन हो रहा होगा दोस्तों प्लेयर को सिलेक्ट करने में, वो भी दोस्तों ज़्यादा प्लेयर्स को नहीं, केवल एक ही दो प्लेयर्स को लेकर। तो बात कर लेते हैं सबसे पहले स्मॉल लीग की टीम्स के ऊपर फाइनल, उसके बाद फिर ग्रैंड लीग की बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन देखेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ। तो स्मॉल लीग में आप लोग के लिए संजू सैमसन बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, सेकंड डाउन आते हैं बैटिंग करने और बहुत ही शानदार फॉर्म में भी हैं और इनका रिकॉर्ड दोस्तों कोलकाता के खिलाफ बहुत ही शानदार भी है। और दिनेश कार्तिक की बात करते हैं आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट पिक रहेंगे, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर बहुत ही नीचे है और कोलकाता के दोस्तों टॉप ऑर्डर भी बहुत ही शानदार फॉर्म में है, तो ये आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए दिनेश कार्तिक बेस्ट रहेंगे, स्मॉल लीग के लिए थोड़े रिस्की रहेंगे। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने एविन लुइस को लिया, राहुल त्रिपाठी, यशस्वी जायसवाल और यहाँ से शुभमन गिल के साथ मैं जा रहा हूँ। तो दोनों टीम की तरफ से मैंने दो दो यहाँ से बैट्स बैट्समैन को लिए हैं। और बात कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर मॉर्गन थोड़े रिस्की रहेंगे स्मॉल लीग के लिए, डेविड मिलर रिस्की रहेंगे, जी फ्लेस भी रिस्की रहेंगे। और बात कर लेते हैं तो सबसे बड़ा यहाँ पर नाम निकल कर आ रहा है नीतीश राणा को लेकर। तो नीतीश राणा को अगर आप लेना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर राहुल त्रिपाठी की जगह पर ले सकते हैं, लेकिन दोस्तों नीतीश राणा का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है और अच्छे फॉर्म में तो है ही, लेकिन दोस्तों थोड़ा बैटिंग ऑर्डर नीचे, इसलिए मैं इनको फिलहाल इग्नोर करके चल रहा हूँ। और नीतीश राणा को लेना चाहते हैं तो वो भी कॉम्बिनेशन में अभी आगे आपको बताऊंगा। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो मैंने सुनील नारायण को लिया, वेंकटेश अय्यर और नीचे से शिवम दुबे को, क्योंकि दोस्तों शिवम दुबे का रिकॉर्ड दोस्तों कोलकाता के खिलाफ बहुत ही शानदार है और ये रिसेंट में भी अच्छे फॉर्म में भी है। तो अगर आप शिवम दुबे का नहीं लेना चाहते हैं तो इनकी जगह पर बॉलर को ले सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पर ट्रंप प्लेयर के रूप में इनको लेकर चल रहा हूँ। और ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने एम रहमान, वरुण चक्रवर्ती और नीचे से यहाँ से चेतन सकरिया को लिया है। तो अगर दोस्तों आप शिवम दुबे को नहीं लेना चाहते हैं तो इनकी जगह पर सिंपल टीम सऊदी को ले सकते हैं जिनका क्रेडिट सेम है। तो दोस्तों ये हो गई हमारी स्मॉल लीग की टीम कॉम्बिनेशन, चार बॉलर्स, दो ऑलराउंडर और चार बैट्समैन और एक विकेट कीपर। तो दोस्तों अगर कोई भी प्लेइंग इलेवन में बदलाव हो तो टेलीग्राम पर आपको सबसे पहले ऐड हो जाना है, वहां पर टॉस के बाद फाइनल और स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के सारे टीम मिलेगी और दोस्तों वहां पर सारे न्यूज़ में आपको दे ही देता हूँ। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो सबसे सेफ ऑप्शन रहेंगे वेंकटेश अय्यर कैप्टन के लिए और वाइस कैप्टन यहाँ पर संजू सैमसन स्मॉल लीग के लिए। तो दोस्तों अगर आप थोड़ा सा रिस्क उठाना चाहते हैं तो यहाँ पर संजू सैमसन को कैप्टन बना सकते हैं और वेंकटेश अय्यर को वाइस कैप्टन, क्योंकि पिछले मैच में वेंकटेश अय्यर बॉलिंग नहीं किए थे और हो सके दोस्तों इस मैच में भी बॉलिंग नहीं करेंगे और अगर बाई चांस ये दोस्तों चार पाँच रन पर ही आउट हो जाएंगे तो दोस्तों आप वन साइड विन कर जाएगा, क्योंकि अगर शुभमन गिल की बात करते ये आउट भी हो दोस्तों सॉरी यहाँ पर संजू सैमसन अगर आउट भी हो जाते हैं दोस्तों दस रन बनाकर, लेकिन ये विकेट कीपर से आपको पॉइंट दे देंगे। तो दोस्तों अगर आप थोड़ा रिस्क उठाना चाहते हैं, तीन से लेकर ग्यारह मेंबर्स वाले लीग खेल रहे हैं तो संजू सैमसन बेस्ट कैप्टन रहेंगे। फिलहाल स्मॉल लीग के लिए यहाँ पर हेड टू हेड के लिए वेंकटेश अय्यर और संजू सैमसन को मैं ये लेकर चल रहा हूँ। तो ये हो गई दोस्तों हमारी स्मॉल लीग टीम कॉम्बिनेशन। अब बात कर लेते हैं टीम की प्रीव्यू के ऊपर।
तो दोस्तों ये है हमारी पहली स्मॉल लीग की टीम की प्रीव्यू। यहाँ से मैंने संजू सैमसन, वेंकटेश अय्यर को लिया है और यहाँ पर मैं शिवम दुबे को ले ले रहा हूँ। अगर आप चाहते हैं तो शिवम दुबे की जगह पर टीम सऊदी को भी रख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम है। सबसे पहले मैं एवन लुइस को कैप्टन बनाया क्योंकि इनका सीपीएल में भी बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है और यहाँ से मैं शुभमन गिल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। और इस टीम में दोस्तों यहाँ पर मैंने टीम सऊदी को लिया, शिवम दुबे को लिया और वेंकटेश अय्यर। और तो दोस्तों यहाँ पर मैं यही बोलना चाहूँगा कि ये पूरी ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन है। इस टीम के साथ आप दोस्तों छोटी ग्रैंड लीग जैसे तीन से लेकर ग्यारह मेंबर्स वाले लीग में भी जा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ऑलराउंडर सेक्शन से सुनील नारायण को नहीं लिया हूँ और यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से बात करें तो राहुल त्रिपाठी की जगह पर मैंने नीतीश राणा को लिया हुआ है। कैप्टन मेरे रहेंगे लुइस और वाइस कैप्टन संजू दोस्तों यहाँ पर शुभमन गिल। और बॉलिंग सेक्शन से दोनों टीम की तरफ से मैंने दो दो बॉलर लिया है और ऑलराउंडर मिलाकर दोनों टीम की तरफ से मैंने तीन तीन बॉलर को ले लिया है। तो ये पूरी मेरी ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन रहेगी और इस टीम के साथ आप छोटी ग्रैंड लीग में भी जा सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। टेलीग्राम चैनल पर दोस्तों ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले अपडेट्स मिले सारे चीज़ की। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अभी तक लाइक नहीं किए हैं दोस्तों लाइक जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।